असलाम नेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब उमीद है, आप सब खेरिट से होंगे सब बच्चे अपनी उर्दू की किताब हरफ कहानी तस्वीरी काईदा खोलेंगे सब बच्चे पेज सफ़ा नमबर 17 खोलेंगे, सफ़ा नमबर 17 आज का हमारा सबक है प्यारे बच्चों, पढ़िए और लिखिए तो आज हम पढ़ेंगे हरफ से, हरफ से और इसको लिखना सीखेंगे सबसे पहले हम इसको लिखेंगे, हरफ से, हम इस एरो से शुरू करेंगे और ये नुक्तों के उपर लिखते हुए हरफ से की शक्कल मुकमल करेंगे बिल्कुल ऐसे और हरफ से के उपर तीन नुक्ते होते हैं इसको सब बच्चे अच्छी रहा से याद करेंगे कि हरफ से के उपर तीन नुक्ते होते हैं कहां पे नुक्ते होते हैं हरफ से के उपर जी तो ये कौन सा हरफ है हरफ से और अब हम पढ़ेंगे से से बनने वाली चीजों के नाम चलें से से क्या बनता है से समर से समर से समर से समर जी से से बहुत कम चीजों के नाम बनते हैं इसलिए से समर, से समर, सब बच्चे इसको मेरे साथ पढ़ेंगे और इच्छी तरह से याद करेंगे हरफ से, से समर, से समर, से समर, से समर, गड़, अब हम हर इस सफ़े के आखिर पे एक छोटी सी मश्रक है, उसे करेंगे हरफ से के गेड़ दाइरा लगाएंगे, अब इन हरूफ में से हम हरफ से की पहचान करेंगे और इसको ढून कर उसके गेड़ दाइरा लगाएंगे, जैसे के ये हरफ से है तो इसके गेड़ ऐसे दाइरा लगा देंगे, सब बच्चे ये काम अपनी अपनी किताबों पे अच इसके साथ हरफ से की प्रैक्टिस करेंगे, इसकी पहचान करेंगे और इससे बनने वाली चीजों के नाम याद करेंगे हम इसको एक दफ़ा दुबारा पढ़ लेंगे सब बच्चे इसको मेरे साथ रिवाइस करेंगे जी, तो प्यारे बच्चों, ये कौन सा हरफ है? हरफ से, जी, कौन सा हरफ है हरफ? से, से, समर, से, समर, से, समर, शाब बाश, सब बच्चे अपना ख्यार रखेगा, अला आपिस